हाय फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं chawal ke aate से बिल्कुल ही नए तरीके से नाश्ता। खाने में बहुत ज़्यादा testy है, तो शुरू करते हैं मैं बनाना। तो यहाँ पर मैंने एक कप चावल का आटा लिया है और इसमें मैंने आधा कटोरी सूजी डाला है और इसमें मैंने तीन चार चम्मच तक दही डाला है और इसे हम मिला लेते हैं। इसमें मैं थोड़ा थोड़ा पानी डाल के बिल्कुल गाढ़ा घोल तैयार करूँगी। घोल हमारा तैयार हो गया तो इसे हम पाँच मिनट के लिए फूलने के लिए रख दिया। इधर मैंने बॉयल किया आलू लिया, उसका छिलका मैंने निकाल दिया है। इधर मेरा कढ़ाई में मैंने दो चम्मच तेल डाला है और इधर मैंने आलू को अच्छे से मसल लिया है। और तेल हमारा गर्म हो गया तो इसमें मैंने दरदरा कुटा हुआ अदरक और लहसुन डाला है। इसके जगह आप पेस्ट भी डाल सकते हैं। और यहाँ पर मैंने दो बारीक कटा हुआ हरा मिर्च डाले हैं और इसे एक मिनट तक हम इस तरह से भूंज लेते हैं। एक चम्मच मैंने यहाँ पर हल्दी पाउडर डाले हैं, आधा चम्मच मैंने यहाँ गुलकी जीरा का पाउडर डाले हैं। ऐसे एक मिनट तक फिर से भून लेते हैं। अब मैं मैं इसमें मसला हुआ आलू को डाल देती हूँ और इसे दो तीन मिनट तक मसालों के साथ हम भूंज लेंगे। तो यहाँ पर दो तीन मिनट हो गया है और आलू भी अच्छे से भुंजा गया। तो इसमें मैंने स्वाद अनुसार नमक डाले हैं और इसे हम अच्छे से मिला लेते हैं। इसमें मैंने बारीक कटा हुआ धनिया डाले हैं और अच्छे से इसे हम मिला लेंगे और गैस को मैंने बंद कर दिया है और इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो यहाँ मैंने एक बाउल में निकाल लिया है। अब मैं धनिया का चटनी बनाने के लिए तैयार कर रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने बारीक कटा हुआ धनिया लिया है और इसमें मैंने अदरक लहसुन डाला है, एक हरा मिर्च डाला है और आधा चम्मच ये स्वाद अनुसार नमक डाला है और इसे मैंने पीस लिया है और इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर हमारा बैटर भी फूल गया है। तो इसमें मैंने मीठा सोडा डाले हैं और इसे हम अच्छे से फेंट लेते हैं। तो ये थोड़ा गाढ़ा दिख रहा है तो इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसे अच्छे से हम मिला लेंगे। बिल्कुल तो इधर मैंने पैन को गर्म होने के लिए रख दिया है और एक चम्मच मैंने यहाँ तेल डाला है और एक चम्मच मैंने यहाँ बैटर को डाला है और इस तरह चम्मच से मैंने फैला लिया है। थोड़ा सा हम आलू को इस तरह से तोड़ कर ऐसे इस तरह से चपटा कर लेंगे और सारा टिक्की हम तैयार कर लेंगे। या तो आप एक एक करके तैयार करें या तो एक बार करते जाए और डालते जाए। तो यहाँ पर मैंने एक चम्मच ये धनिया का चटनी डाले हैं और उसे ऊपर टिक्की को रखे हैं और इस तरह से हम बैटर को फैला लेंगे और दो तीन मिनट तक हम इसे पकने देते हैं।
तो यहाँ पर दो तीन मिनट हो गया है और ऊपर से ये पक गया है, तब हम इसे दूसरे तरफ़ पलट लेते हैं और दूसरे तरफ़ भी पकने देते हैं इसको दो तीन मिनट तक। अब ये दोनों तरफ़ अच्छे से पक गया है तो हम इसे निकाल लेते हैं और इसी तरह से हम सारे को तैयार कर लेंगे। आप इसे इस तरह उलट पुलट कर आप इसे पका लें। ये खाने में बहुत ज़्यादा testy है तो आप इस recipe को एक बार घर पर ज़रूर ट्राई करें, आपको ये बहुत पसंद आएगा। अगर एक बार आप ट्राई करेंगे तो दोबारा ज़रूर बनाएंगे। तो यहाँ पर मैंने सारा तैयार कर लिए हैं। आप किसी भी इसे सॉस चटनी के साथ खा सकते हैं। तो हम इसे आपको काट कर भी दिखा देते हैं। ये देखने में अंदर तक कितना ये अच्छा दिख रहा है। ये देखिए, अपने मनपसंद सॉस चटनी के साथ खाएं। वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you.